हमें अपने गिरेबान में झांकना
राजस्थान में विधानसभा चुनाव से पहले एक बार फिर प्रदेश की राजनीति गर्मा गई है।
जो सच लगता है वो हम बोलते हैं और इसी के लिए हम गए थे, जनता ने इसी के लिए भेजा।
अपनी ही सरकार की आलोचना कर घिरे कांग्रेस नेता Rajendra gudha को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मंत्री पद से बर्खास्त कर दिया। वहीं मंत्री पद जाने के बाद भी Rajendra gudha अपने बयान पर कायम हैं।
जो सच लगता है वो हम बोलते हैं और इसी के लिए हम गए थे, जनता ने इसी के लिए भेजा था।
उन्होंने कहा कि सच बोलना गुनाह है तो वो ये करते रहेंगे।
राजेंद्र राजेंद्र सिंह हुड्डा ऐसा ही है, जब कहीं भी किसी भी जगह किसी के साथ अत्याचार होता है, चाहे हमें जो ठीक लगा, हमें जो सच लगता है वो हम बोलते हैं और इसी के लिए हम गए थे, जनता ने इसी के लिए भेजा था।
उनके इस बयान के बाद सियासी हलकों में कई तरह की चर्चाएँ तेज हो गई हैं।
राजेंद्र राजेंद्र सिंह हुड्डा ऐसा ही है, जब भी कहीं भी किसी भी जगह किसी के साथ अत्याचार होता है, चाहे हमारे डांगावास के अंदर पाँच छह दलितों की हत्या हो गई थी तो वहां भी Rajendra gudha खड़ा था। जहां कहीं कोई अपर, अपहरण हुआ, कहीं भी किसी भी जगह, हमारे भूंगरा के अंदर कोई पूरी अड़तीस लोग एक साथ मर गए थे जल के, वहां भी Rajendra gudha सबसे पहले पहुंचने वालों में था। और किसी भी जगह जब ये है तो अंतरात्मा की आवाज पर चलता हूँ और सच बोलने की सजा मिली है मुझे।
वहीं राजस्थान की राजनीति में मची उथल-पुथल के बीच बीजेपी ने गहलोत सरकार पर निशाना साधा है। केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि महिलाओं के सम्मान की बात करने वालों को कांग्रेस बर्दाश्त नहीं कर पा रही है।
करने वाला, बात उठाने वाला, भारत में, राजस्थान में हो रहे महिलाओं के असम्मान का विरोध करने वाला व्यक्ति कि अशोक गहलोत साहब की सरकार में महिलाओं की सम्मान की बात करने वाला, बात उठाने वाला, भारत में, राजस्थान में हो रहे महिलाओं के असम्मान का विरोध करने वाला व्यक्ति सुरक्षित नहीं है, कांग्रेस पार्टी को बर्दाश्त नहीं है। ये कांग्रेस पार्टी ने, माननीय मुख्यमंत्री जी ने आज राजेंद्र सिंह जी गुढ़ा को बर्खास्त करके ये संदेश दिया है कि ये सरकार महिलाओं की विरोधी सरकार है, महिलाओं के सम्मान की रक्षा की बात करने वाली बात आवाज़ को दबाने और कुचलने का काम करती है।
आईना राजस्थान सरकार किस प्रकार से राजस्थान नंबर वन हो चुका है बलात्कार के मामले में, किस प्रकार से करौली की घटना, जोधपुर की घटना, किस प्रकार से अन्य घटनाएं जिसमें दलित महिलाएं खासकर उनके साथ बलात्कार।
उधर बीजेपी के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने Rajendra gudha को उनके बयान के बाद मंत्री पद से बर्खास्त किए जाने को लेकर गहलोत सरकार और राहुल गांधी पर हमला बोला है।
जो व्यक्ति सच बोलता है, जो व्यक्ति बताता है आईना राजस्थान सरकार को कि किस प्रकार से राजस्थान नंबर वन हो चुका है बलात्कार के मामले में, किस प्रकार से करौली की घटना, जोधपुर की घटना, किस प्रकार से अन्य घटनाएं जिसमें दलित महिलाएं खासकर उनके साथ बलात्कार होता है, उनको नग्न किया जाता है, उनके पति के सामने बलात्कार किया जाता है, उस पर एक शब्द बोलने के बदले, उस पर कार्रवाई करने के बदले राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा इस व्यक्ति का इस्तीफा ही ले लेते हैं अशोक गहलोत के माध्यम से। राहुल गांधी जी, प्रियंका वाड्रा जी, यही असली चेहरा है आपका।
वहीं राजस्थान में महिलाओं के प्रति बढ़ते अपराधों को लेकर 21 जुलाई को मानसून सत्र के दौरान बीजेपी सांसदों ने विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान बीजेपी सांसद दिया कुमारी ने बताया कि राजस्थान में महिला अत्याचार के बढ़ते मामलों के लिए प्रदेश की कांग्रेस सरकार जिम्मेदार है, उन्हें नैतिक आधार पर इस्तीफा दे देना चाहिए।
अठारह रिपोर्टेड इंसिडेंट सामने आ रहे हैं। हमारी बहन बेटियां घर में भी सुरक्षित नहीं, और जगहों की तो बात छोड़िए आप। और वहाँ जो कांग्रेस सरकार है वो कोई सख्त कदम नहीं उठा रही, समय पर कार्रवाई नहीं करती। हम लोग जिस तरह से राजस्थान में महिला अत्याचार बढ़ा है, रोजाना 17-18 रिपोर्टेड इंसिडेंट सामने आ रहे हैं। हमारी बहन बेटियां घर में भी सुरक्षित नहीं हैं, और जगहों की तो बात छोड़िए आप। और वहाँ जो कांग्रेस सरकार है वो कोई सख्त कदम नहीं उठा रही, समय पर कार्रवाई नहीं करती, आराम से नींद में सो रही है। यहाँ पर उनके बड़े-बड़े नेता उत्तर प्रदेश तो जाते हैं, लेकिन राजस्थान एक बार भी आए हैं क्या? नहीं आए। तो ये जो राजस्थान की हालत है बहुत ही दुखद हालत है। वहाँ की हमारी बहन बेटियां बिल्कुल भी सुरक्षित।
हमें अपने गिरेबान में झांकना
बता दें कि राजस्थान विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान Rajendra Gudha ने मणिपुर का ज़िक्र करते हुए अपनी ही सरकार को कटघरे में खड़ा किया था।
जो सच लगता है वो हम बोलते हैं और इसी के लिए हम गए थे, जनता ने इसी के लिए भेजा जो सच लगता है वो हम बोलते हैं और इसी के लिए हम गए थे, जनता ने इसी के लिए भेजा था।
गुढ़ा ने कहा था कि हमें ये बात स्वीकार करना चाहिए कि हम महिलाओं की सुरक्षा में असफल हो गए।
राजेंद्र सिंह राजेंद्र सिंह गुढ़ा ऐसा ही है।
राजस्थान में जिस तरह से महिलाओं पर अत्याचार बढ़े हैं, मणिपुर के बजाय हमें अपने गिरेबां में झांकना चाहिए।
हमें अपने गिरेबान में झांकना।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.